यह साथ में देखिए यह तिस्ता नदी है तो हम लोग अब वेस्ट पेंगॉल की जो बॉडर है वो अब हमारी खतम होरी और अब हम ओफिशली यह देखिए आप सिक्किम एंटर कर रहे हैं तो आप देख सकरे होंगे कि क्या जबर्दस्त जबर्दस्त देखता हूं तो अभी हम लोग जाम में फस्स गए हैं गंटोक लगबग आ चुके पांच बज़े तो पांच बज़े हम पोच रहे हैं और आप यह देखिए दो अगलो व्यूवर्ज वेलकम टू अवर चैनल तो मैं और आरती आज आपके सामने लेके आ रहे हैं एक व्लोग की सीरीज और हम जा रहे हैं दोनों सिक्किम ट्रिप पर और अब हम आपके सामने लाएंगे मस्त जबर्दस वाले सिक्किम के व्लोग तो जैसे आपको पता है क अब नोर्थ इसट इंडिया के एरिया में आता है और अभी हम मॉर्निंग में मुंबई के टी-1 जो टर्मिनल वन एर्पोटे डॉमेस्टिक वहां पर आचुके हैं और वहां पर आके हम सुबह अभी लगबग साड़े चे बज़ रहे हैं और साड़े चे बज़े हम यहां पर अभी पहुच के security check-in कर चुके और 8 बजे की हमारी फ्लाइट है मुंबई से बाग डोगरा तो अगर आपको सिक्किम जाना है तो सिक्किम आप गंटोक जाएंगे और गंटोक जाने के लिए आपको बाग डोगरा नियरेस्ट एरपोर्ट पड़ता है सिली गोडी का तो अ कारती अभी खड़ी है यह सामने ट्रेवल क्लब लॉंज एंड बार जो दिख रहा है उसकी लाइन में और यह डॉमेस्टिक टर्मिनल है मुंबई का बहुत अच्छा है तो चलिए हम लॉंज में चलते हैं तो यह देखिए आप यहां का बार कित्ता जबरदस्त है और वहां सामनी की तरफ आपके खाने और का कुछ भी साम आपको लेना है तो आप महां से ले सकते हैं हम लोग एंजोई कर रहे हैं हमारे लॉंज एक्सेस में इस मस्त वाले सूबसूब की 6 बजरी और नाश्टा कर रहे हैं तो मैं आपको नाश्टा दिखाता हूं हमने क्या क्या ले रख तो अभी सूबसूब का है साड़े शे बज़े का टाइम है तो इसलिए हम लोगों ने डोसा ही लिया है आरती ने थोड़ा सा उपमल यह मैंने भी सिफ डोसा लिया है और यह थोड़ा सा चटनी और या आलू कुछ है फ्राइड तो अभी सूबसूब हमारी एनरजी डाउन है आरती नीन पूरी नीव से बहुड़ा था तो हमें ऑらट अलोट अज्ब करने से रहे थे तो हमें ऐनृट का पता है कि अंभी सेल्डे ने चार्ज लगा सिफ लें पर घ्लोगों मेरे अब को जाना है और अगर आपको कंटोक जाना है क्योंकि हम 11 बचे पहुचेंगे और आगे हम आपको और बताएंगे कि हमने वहाँ पे कैब वेब कैसे बुक कर रखी इस पूरी सीरीज को आप देखना सिक्किम वाली जिसमें आपको एक से बढ़के एक हम जगाए दिखाएंगे और आप खुद इस ट्रिप को कैसे कर सकते हैं तो आड़ती और हम लोग पहले नाश्ता कर लेते हैं और फिर आपसे मिलते हैं सीधा फ्लाइट में जैसा होगा आपको आगे बताते रहें तो इंडिगो की फ्लाइट फुल है अभी बाग डोगरा जाने के लिए तो पहुचते ह हैं हम सीधा तीन गंडें बाग डोगरा तो फाइनली आफ्टर थ्री आर्ज ये देखे नीचे सीली गुडी शेहर जो है वेस्ट बेंगॉल नौर्थ वेस्ट बेंगॉल का दिख रहा है और अब हम कुछी देर में बाग डोगरा एरपोर्ट पे लैंड हो जाएंगे सो आ चुके हैं हम अब एरपोर्ट पे तो अभी हम लोग बैठे हैं कार में और अभी चार गंडे हमें ड्राइब करके गंडोग पोचना है तो हम लगभग अगर जाम नहीं मिलता है क्योंकि पाहडी रस्ता रहता है तो जाम नहीं मिलेगा तो तो हम चार गंडे में पोच जाएंगे तीन बजे तक तीन सावा तीन तक नहीं तो देखते हैं आगे कब तक पहुचेंगे और हम दोनों और आरतिया आपको बता दें पहली बार अभी तक हम लोग कलकत मलब वैस्ट बेंगोल में आये हैं तो यह नौर्थीस्ट के इंडिया में पहली बार हम लोगों ने अपना कदम रखा है और यह वैस्ट बेंगोल का नौर्थ पार्ट है और थोड़ी देर में हम सिक्किम स्टेट में एंटर करेंगे बाद में तो बीसिकली एरपोर्ट तो गंगटोक में भी है बट गंगटोक के एरपोर्ट में इश्व यह रहता है कि अगर वैदर क्लियरे तो आप पे अधिकतर फ्लाइट वेदर अगर अच्छा नहीं होता है तो नहीं उड़ती है उस तरफ तो सब लोगों के लिए अगर सिक्किम जाना है तो नियरस्ट बार्ट डोगरा एरपूट है तो यह जो पूरी सिक्किम के हमारी ट्रेवल है यह विसिकली हमारा किते है फा बताएंगे कि हमारे साथ हुआ क्या है इस्यू यह हुआ कि हम लोगों ने नोर्थ सिक्किम के लिए प्लान कर रहा था बट हेवी रे안फोल के कारण नौर सिक्किम करना पड़ा तो अभी हम एक एक हर एक व्लोग आप देखते जाहिए यह सीरीज यह जो पूरा आने वाले जो चार-पांच व्लोग जित्ते भी व्लोग होंगे उसमें आपको बहुत जबरदस्त हम एना एक एक चीज अच्छे से अच्छा खासा मतलब बड़ा शहर है तो जो हमारा आखरी दिन होगा इस ट्रिप का वहां पर हमारा इस्टे सिली गुडी में है तो वह तो हम आपको आगे बताएंगे तो अब यह हम दीरे दीरे इस हम आगे बढ़ते हैं रस्ते पर आपको आने वाले जो मस्त एक दम रस्ता है वो भी आपको बताएंगे थोड़ा रुकेंगे बीच में कहीं पर तो और आपको जानकरी देंगे तो यह इंडिगो की फ्लाइट सबसे अर्लियस फ्लाइट होती है मुंबई से जो आट बजे निकल ती इसके बाद की फ्लाइट शैदा 11 बजे की है ना मुंबई से तो तीन ही फ्लाइट है पूरे दिन में नौन-स्टोप जो है मुंबई से सबसे बैस्त यही रहती है कि आप आप बजे महां से फ्लाइट केच करिए 11 बजे पहुच पर यहां पर आने का सबसे अच्छा सीजन अगर आपको सिक्किम विजिट करना है तो मार्च अपरेल मंत बहुत अच्छा होता है हम लोग तो यसे ही है एकडम रेंडम करके आए हमने सोचा कहीं जाना है हमें कोई एसी जगह समझ नहीं आ रही थी तो हमने आका ट्रिप बना दिया तो अभी तो जैसे थोड़ाуется मौनसून सीजन रहता है तो सिक्किम में आप और सिक्किम तो नहीं जासकते और जाना भी नही का इशूर हैं तो और हम लोग हमेशा खुदी है ना ट्रिप पूरी प्लान करते हैं होटल से लेके हमारी कैब और सब कुछ तो आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेगा यह एक्सपिरियंस तो आप हम लोग सिली गुडी शहर को क्रॉस कर चुके हो और आप देखिए रस्ता किता सुन्दर होता जा रहा है दोनों तरफ बहुत ही हरियाली है और हम उम्मीद यही करते हैं कि रस्ता इत्ता सुन्दर हो कि सफर करने में आनन्द आ जाए बस यह है यहाँ पर एक्चुली आपका यहाँ से सिली गुडी से आप दारजिलिंग डायरेक्ट जा सकते हैं 80 किलो मिटर से और आपका घंटोक 120 किलो मिटर पर लगते हैं आपको 4 गंटे इसलिए क्योंकि यह सिंगल लेन रोड है और सिंगल लेन रोड पे अगर कभी ट्र जो आपकी ब्यूटी है वह तो बहुत अच्छी है यहाँ पर और हम लोग आराम से अंजॉय करते हुए जा रहे हैं बले हम सुबह के पांच बजे के नहीं साड़े चार बजे के उठे हुए हैं पर अभी फ्रेश लग रहा है भी मैं आगे आके बैट गया हूं क्योंकि रस आप देखिए यह रस्ता पूरा इतम घना कहते हैं ना पुल्कुल घना जंगल है दोनों तरफ और जगा जगा पर आपको साइड में वाटरफॉल्स देखने मिल रहे हैं तो अच्छा लग रहा है और बढ़साथ भी थोड़ी थोड़ी हो रही है बीच बीच में रस्ता बहुत जबरदस्त है और यहां पर मायननदग नदी करके है जो यहां पर बहरी है अब रस्ता देखिए त्ई Rebel रही है यहां पर साइड में जो है तिस्ता नदी बहरी है अरल डृक्ति नायों के बिइस रसते में चली रहे हैं और आप बर्साथ देखिए इता थे तेज बर्साथ हो रही है बहुत तेज और यह की पूरा रस्ता ऐसा ही है आप देखिए बिल्कुल पहाड़ी इलाका है एकदम हरियाली है और देरे देरे इती तेज बरसात है इसलिए आप गाड़ी भी देरे देरे चल रही है अभी हम लोग लगवक सतर किलोमेटर और दूर है गंटोग से और धाई गंटे और लगेंगे यह साथ में देखिये यह तिस्ता नदी है जो साथ साथ ही चल रही है और बरसात इत्ती तेज होरी है और यह जो तिस्ता नदी है यह गुरू डूंगमर लेक जो है सिक्किम में नौर्थ सिक्किम में जो की वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट लेक है यह वहाँ से ओरिजिनेट होती विवर्स और बरसाथ तो ताबर तोड हो रही है पिछले 20 मिनट से यह बरसाथ एक ही स्पीड पे हो रही है कि यह हम लोग बैठे हैं शर्मा होटल में और मैं अकेला आया हूँ यहां पे अंदर क्या आरती को यह पाहडी रस्तों में ना खाने का मन नी करता रहा हूं देखिए मैंने ओडर कर रहा है अलू पराठा तो उन्होंने अलू पराठा के साथ दिये है यह कहना कुछ छोले मट पर जैसे कुछ सबजी है यह हालू की सबजी है यह दई है और यह चार है तो पराठा देखिए आप मस्त तहम गरम-गरम पराठा है यह देखिए आप और यह है इसका इंट्रेंस तो आरती तो परी खड़ी है और हम लोग मैं थोड़ा सा नाश्ता कर लेता हूँ अभी अल तो अभी हम लोगों ने ब्रेक लिया था लंच ब्रेक जैसे तो एक किरने करके एक जगह है बीच में आती हो और बढ़सात इत्ती हो रही है कि आप बाहर निकल के इतना शूट नहीं कर सकते हो सामने ही आप देख रहे होंगे तो बढ़सात का ही पूरा माहुल दिख रहा है और यह साइड में देखे आप किता गना पूरा जंगल जैसे है तो आप देख सकरे होंगे कि क्या जबर्दस्त नजारा है बादलों में छुटा हुआ पूरा पहाड और चर्णने भी पहाड पे गिर रहे होंगे अंदर यह अंदर दीखे और यह नदी तीस्ता नदी सार्च में ही चल रही है कब से जैसे जैसे आके बड़े हैं यह तो हम लोग अब वैस्ट पेंगॉल की जो बॉडर है वो अब हमारी खता मोरी और अब हम ओफिशली यह देखिए आप सिक्किम एंटर कर रहे हैं तो यहां से गंटोक 38 किलो मेटर से जैसा कि आप देख पा रहे होंगे बोड़ पे और लाचेन 115 तो यह देखिए बरसाथ तो कब से हम जब से है ना निकले उसके पिछले दो डाई गंटे से हमें बरसाथ मिल रही एसे ओड़ नहीं लेते हैं ऐसे हो गया आपको मैं दिखाऊ हूं कि अगरी अगरी में अगरी आप बहुत ही जबरदस्त वी ओआ रहा है तो आप हम सिक्किम एंटर हो चुके हैं और आपको आप सिक्किम के नजारे दिखाएंगे तो ये अब इस रस्ते पे हमें पहली टनल मिली है तो बहुत ही जबरदस्त मौसम है क्या बता हूं मैं भी वर्स अभी टनल के अंदर बढ़साथ नहीं गिर रही है तो अच्छा है पर अभी टनल के उदर मेरे को लगता है अलगी टाइप की सीनरी दिखने वाली है तो अभी हम लोगों को जाम मिल गया है हां अच्छा हासा लंबा वाला और बहार के नजारे देखिया कैसे हैं जबरदस्त देखता हूं तो बहुत ही यह आगे शायद कुछ हुआ होगा बढ़साथ है तो पता नहीं तो अभी हम लोग जाम में फर्स गए हैं अभी यहां से गंटोक सी 25 किलो मीटर है पर इत्ता लंबा जाम लगा हुआ है आदे गंटे से हम यहां अठके पड़े हैं क्यूंकि कुछ लैंड स्लाइड टाइप हुआ है तो लैंड स्लाइड के कारण आप देखिए और पीछे और आगे की तरफ हो गया है मौसम भी ऐसा है आज आप देखें पूरा को अना वातलों में यह वैली जो है यह प तो एडवेंच लाइफ में थोड़ा बहुत एडवेंचर नहीं हो तो मज़ा नहीं आएगा है ना तो सीधा सिंपल ट्रिप तो करते ही रहते हैं जरा एसी मज़े लेने से भी मज़ा आता है और एक बात बताओ यहां पर आर्मी का मूमेंट भी बहुत जाता रहता है जो मै पर बरसात हो रही है बरसात पूरी रूख जाए ना तो उसका अलग मज़ा ऐसे मोसम में तो पूरे एक गंटे के बाद हम लोगों को जाम से फ्री हुए हम लेंड स्लाइड हुआ था तो अभी यह जो हमारी तरफ की लाइन है इसको चालू करा तो एक गंटे हम लोग करने वाली अभी लाइन बंद है जाने के लिए तो यही कम से कम 2-3 किलोमेटर हो गाए और यह लाइन अभी तक चालू है तो रेनी सीजन में अगर आप पहाडों में आओगे तो यह रिस्क तो हमेशा रहेगा कि लैंसलाइड हो जाए या फिर कुछ ऐसा कुछ हो जाए तो आपका जाम लगने का बहुत हो है तो हम लोग अभी इस समय तक अगर नॉर्मल हम जा रहे होते तो हम अभी तक हमारी होटल पहुच चुके होते गंटोक में पर क्या करें तो चलिए अभी तो हमें एक गंटा भी यहां से और लगेगा ताइम हो रहा है साड़े चार हम लग अगर बस एसे खड़े खड़े बस देखते रहो आप आसपास की सींद्री को तो आपको इतना अच्छा लगेगा यह जब हम मुंबई में हम रहते हैं तो लोनावला जाते हैं तब भी है ना ऐसा ही थोड़ा मौसम रहता है तो चलिए दीरे दीरे आगे बढ़ते हैं हमारे डेस्टिनेशन के लिए और एक बात आप यहां पर हमेशा याद रखना कि आप हमेशा अपनी इटनरी बनाओ अगर इस समय रेनी सीजन में तो थोड़ा सा आप कौशियस रहें कि अगर आप रिटन में एरपोर्ट जा रहे हैं कभी भी तो आप कम से कम मैं आपको बोलूँगा कि एक दिन पहले आप सीली गुड़ी पहुच जाएं क्योंकि अगर आप एकदम कट्टू कट टाइम लेके चलेंगे और कुछ ऐसा जाम लग गया तो आपकी फ्लाइट मीश हो सकती है तो ये हम लोग अब गंटोक लगबग आ चुके हैं और हमारी होटल जो है वो लगबग 5-7 किलो मीटर ही दूर है तो हम लोग इस व्लॉग को अब यह ही एंड करते हैं और अगली व्लॉग में आपको हम बताने वाले हैं कि हम कौन सी होटल में रुखे हैं कैसा उसका रू म में रूम टूर भी करेंगे और देखते हैं पॉसीबल अगर रहेगा तो हम आपको यहां के फेमस एमजी रोड पे भी ले जाएंगे तो देखिए आप मौसम तो बहुत एक्तम मस्त हो रहा है और हम पहुचने वाले हैं लगबक पांच बजे तो पांच बजे हम पहुच रहे और अभी शाम के हो गए हैं पांच तो ठीक है बीच में गंटा हमारा वो लेंड्सलेट के कारण हम लेट हो गए थे तो मिलते हैं आप से अगले व्लोग में और इस सीरीज को देखते रहे हैं आप बहुत आगे इंट्रस्टिंग सीरीज होने वाली है